नमस्कार, KNOCKINGNEWS डॉट कॉम में आपका स्वागत है। मैं हूं गिरिजेश वशिष्ठ। मध्य प्रदेश में क्या हालत है बीजेपी की, मैं आपको बता चुका हूं। आज मैं आपको राजस्थान के हालात बताने वाला हूं। राजस्थान का आज का विश्लेषण होगा और हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि राजस्थान में क्या Congress party अपनी जगह को, अपने वजूद को बचाने में कामयाब रह सकती है। जो इनपुट्स आ रहे हैं उनके हिसाब से ये काम बहुत मुश्किल है। क्यों मुश्किल है Congress party के लिए अपना राज्य बचा पाना, इस पे बात करेंगे। कहीं मत जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं अभी हाजिर। राजस्थान एक बहुत अहम राज्य होने वाला है। जैसे कर्नाटक ने पूरा माहौल बदल दिया और एक महीने पहले तक हम भी, जो लोग मेरे साथ लाइव चैट में होते हैं प्रीमियम में, प्रीमियर के दौरान, उन सब लोगों के सवाल होते थे कि क्या होगा, तो मैं बोलता था कि अभी कुछ कहना मुश्किल है 2024 का। अब हम कर्नाटक के नतीजों के बाद ये सोचने लगे हैं कि हो सकता है कि मोदी जी को हराया जा सके, यानी मोदी जी अब अजेय नहीं रहे। ये एक आम आदमी के दिमाग में है, बाकी जो जानकार हैं, एक्सपर्ट हैं, वो तो कह ही रहे थे। एक परसेप्शन बदला, एक राय बदली, एक छवि बदल गई। मोदी जी अब जो है वैसे नहीं रहे कि उनको कोई हरा ही ना सके। ये एक छवि कर्नाटक से बन गई। लेकिन अब दो बड़े राज्य और हैं लाइन में, मध्य प्रदेश और राजस्थान। मध्य प्रदेश के बारे में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत बनने वाला है। उसके कौन-कौन से कारण हैं मैंने ये भी बताया था, और उसमें एक सबसे बड़ा फैक्टर था ज्योतिरादित्य सिंधिया, जिनको भारतीय जनता पार्टी तोड़ के तो अपनी पार्टी में ले आई, लेकिन ये सबसे बड़ा आत्मघाती कदम है। इसके कारण हो सकता है कि वो मध्य प्रदेश ही उनको गंवाना पड़ जाए। लेकिन आज हम बात करेंगे राजस्थान की, और राजस्थान की जो स्थितियां हैं उनमें अभी भी Congress party आश्वस्त नहीं हो सकती कि वो आसानी से अपने राज्य को निकाल लेगी। जो खबरें आ रही हैं, ताज़ा खबरें आ रही हैं, उनमें एक नया विकल्प पता चल रहा है। देखिए, विकल्प तीन हैं, दो हैं। एक विकल्प यह है कि सचिन पायलट अगर भारतीय जनता पार्टी में चले जाए, ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि वो एक बार हॉर्स ट्रेडिंग में शामिल रह चुके हैं, अपने एम एल एज़ को लेके वो बीजेपी में जाने का इंतज़ाम कर चुके हैं, लेकिन विधायक इतने नहीं थे कि वो सरकार बना पाते, इसलिए उनको वापस आना पड़ा। ये सारी जानकारी सबकी जानकारी में है, ये, ये खबर है। खबर ये भी है कि वो Congress party में ही रह जाएं और शांति से Congress party में सेवा करें, लेकिन हमने देखा कि हाल के समय में उनका जो इरादा है वो उतना Congress party के लिए उतना समर्पण वाला नहीं लग रहा है, उनकी महत्वाकांक्षाएं बड़ी हैं और इसीलिए लगातार वो अशोक गहलोत जो मुख्यमंत्री हैं उन पर हमले कर रहे हैं। और जो हमले कर रहे हैं उनमें सबसे बड़ा हमला ये है कि जो पिछली भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी वसुंधरा राजे वाली, उस सरकार के खिलाफ भ्रष्टाचार की जांच कराइए। आपने कहा था हम सरकार में आएंगे तो जांच कराएंगे, और अब आप क्यों नहीं कराना चाहते हैं? और वो अप्रत्यक्ष रूप से ये आरोप लगा रहे हैं कि वसुंधरा राजे सिंधिया के साथ में इनके संबंध बहुत अच्छे हैं, इसलिए नहीं करा रहे हैं। और अशोक गहलोत एक बार बया, बयान भी दे चुके हैं कि उनकी सरकार अगर है तो उसमें कहीं ना कहीं कभी ना कभी वसुंधरा राजे सिंधिया ने कोई ना कोई योगदान दिया था। तो अब तीसरा विकल्प क्या बचता है? क्या इसी तरह से आ, सचिन पायलट कुछ हाथ पांव मारेंगे, कुछ विरोध करेंगे और आखिर में समर्पण कर देंगे, या फिर सचिन पायलट अब एक नया पैंतरा चल सकते हैं? देखिए, मैंने पहले भी बताया था कि किसी आदमी की सेंस वैल्यू भले ही ना हो, भले ही आप बहुत ज़्यादा अहमियत ना रखते हो, बहुत ज़्यादा मुझे कोई लाभ ना दे सकते हो, न्यूसेंस वैल्यू सबकी है। अगर मेरे घर के नीचे खड़े होकर आदमी चार गाली देकर चला जाए, न्यूसेंस वैल्यू है। इसी तरह से सचिन पायलट हो सकता है कि कांग्रेस को जिताने में कोई योगदान दें ना दें, बीजेपी को जिताने में कोई योगदान दें ना दें, लेकिन नुकसान पहुंचाने के योगदान देने में हमेशा हर व्यक्ति हमेशा पूरी तरह स्थिति में होता है। तो ये माना जा रहा था कि सचिन पायलट जो हैं अब वो नुकसान पहुंचाने वाले मोड में आ गए हैं और इसीलिए वो आंदोलन करने वाले हैं, धरना देने वाले हैं, वगैरह वगैरह। और अभी जब दिल्ली में आए तो हाईकमान ने दोनों को बैठा के समझौता कराया, मुस्कुराते हुए निकले और तीसरे दिन फिर पता चला कि नहीं, वो तो अपना अभियान जारी रखेंगे, वो उसी मुद्दे को लेकर कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ जांच करो, यानी फिर वो अशोक गहलोत के लिए मुसीबत खड़ी करेंगे। लेकिन इस बीच में एक नई समस्या आ रही है, नई खबर आ रही है। अगर वो बीजेपी में जाके सरकार नहीं बना पाते हैं, अगर वो कांग्रेस में रहकर भी वो नहीं पा पा रहे हैं जो उनको चाहिए, तो उनका एक तीसरा विकल्प है और वो ये कि वो अपनी पार्टी बना लें। अपनी पार्टी बनाने के बाद एक अलग तरह की आज़ादी होती है, आप कभी इसको चाहें तो इसको समर्थन कर दें, उसको चाहें तो उसको समर्थन कर दें, और अगर समीकरण सही रहा तो खुद ही समर्थन ले लें। तो जो ताज़ा खबर आई है वो खबर ये आई है कि सचिन पायलट अपनी खुद की पार्टी बनाने की संभावनाओं को लेकर होमवर्क कर रहे हैं। सचिन पायलट के बारे में पता चला है कि वो IPAC एक जो संस्था है प्रशांत किशोर की, उनके साथ में उनकी सेवाएं ले रहे हैं, उनके साथ में बातचीत कर रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि आप हमको ये बताओ कि अगर हम अलग पार्टी बना लेते हैं तो उसकी कामयाबी कितनी होगी, दूसरा अगर बन जाती है तो हमें कौन-कौन सी रणनीति अपनानी पड़ेगी जिसके कारण हम सबसे बड़ी पार्टी बन जाएं, और वो कौन से पैंतरे हैं जिसके कारण हम एक अच्छा बेहतर राजनीतिक भविष्य राजस्थान में पा सकते हैं, जो Congress पार्टी में दिखती संभावना कम दिख रही है क्योंकि उनको गद्दार घोषित कर दिया गया है। और भारतीय जनता पार्टी भी जब तक सचिन पायलट उनकी सरकार बनाने की तैयारी के साथ में उतने ताकतवर नहीं होते हैं तब तक उनके साथ कोई डील करने को तैयार नहीं है। तो ये जो मीटिंग हुई है उसमें ये पता चला है सोर्सेस के अकॉर्डिंग, कई जगह पे खबर छपी है, द मिंट ने भी खबर छापी है कि नई पार्टी का ऐलान सचिन पायलट बहुत जल्दी कर सकते हैं। और ये दिक्कत है Congress party के साथ में, क्योंकि Congress party का पूरा जोर एकता पर है और वो उसी के आधार पर चुनाव जीतना चाहती है। और उधर पायलट कह रहे हैं कि अशोक गहलोत की सरकार में जो करप्शन हुआ उस पर एक्शन होना चाहिए। अशोक गहलोत के खिलाफ बहुत सारे आरोप रहे हैं, कुछ ज़मीन से जुड़े हुए आरोप भी हैं और उनके खिलाफ एक सीबीआई जांच भी चल रही है। इसके अलावा अशोक गहलोत के, के ऊपर अपने बच्चों को आगे बढ़ाने और उनको, जिसको कहते हैं आपकी परिवारवाद, उसका भी आरोप लगता रहा है। तो उसके बीच में बहुत सारे आरोप हैं, गवर्नमेंट जॉब के पेपर लीक हो गया, उन सारी चीज़ों को लेकर अब वो पार्टी में दबाव बनाने, गहलोत के खिलाफ जांच करो, मतलब की बात है गहलोत को हटाओ हमको बनाओ। तो ये सारी चीज़ें हैं ना, इसमें मामला अटक गया है और इसमें बहुत सारा लोगों के बीच में एकता कराई गई है। लेकिन अब वो बना रहे हैं अपनी पार्टी। अगर वो अपनी पार्टी बनाते हैं तो क्या होगा? देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि सचिन पायलट अगर ठीक-ठाक संख्या में विधायकों को ले आते हैं तो कम से कम वो अपने समर्थकों को कुछ दे पाएंगे। जैसे कि Congress party में आरोप लगा कि अशोक गहलोत ने उनके समर्थकों को कुछ दिया ही नहीं, केवल एक मंत्रालय उनको मिला। जबकि अगर वो अपनी पार्टी बनाते हैं और अगर उनको किसी को सपोर्ट कर देते हैं तो उनको बेहतर स्थिति मिल सकती है। और इस बात की संभावनाएं, अगर सचिन पायलट अपनी अलग पार्टी बनाते हैं तो राजस्थान में हंग असेंबली से भी इनकार नहीं किया जा सकता। हो सकता है किसी को भी पूर्ण बहुमत ना मिले, ना कांग्रेस को मिले, ना बीजेपी को मिले, ना सचिन को मिले। ऐसी स्थिति में सचिन की दसों उंगलियां घी में और सर कढ़ाई में होगा। सचिन वही सपना देख रहे हैं और इसी वजह से बहुत सारे अलग-अलग तरह के दोनों पक्षों पे एलिगेशन लग चुके हैं। आपको पता है कि किस तरह से सचिन पायलट के ऊपर खरीद फरोख्त का, हॉर्स ट्रेडिंग का, ऑपरेशन कमल में चले जाने का, मतलब ऐसा हुआ कि वो पूरी तरह घुसी गए थे, वो कबड्डी बोलते बोलते वहाँ उनको लगा कि नहीं यार मैं तो मर जाऊंगा, तो वापस आ गए वो। तो अब जो सीन बन रहा है राजस्थान का, इस पे आप आए, इस पूरी उठापटक के बाद तो बहुत बड़ी भूमिका अब कांग्रेस हाईकमान की हो गई है कि वो किस तरह से इन लोगों को साथ में बिठाकर एक ऐसा कॉम्बिनेशन बनाने की कोशिश करे जिसके कारण Congress party इंटैक्ट रहे, बरकरार रहे, टूटे नहीं। पायलट के जाने के बाद में हो सकता है कि पायलट जो है वो पूरी सीटें ला पाए ना ला पाए, लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता कि वो जितना भी काटेंगे Congress party को काटेंगे। उनकी पार्टी के पास जो भी वोट आएंगे वो Congress party के आएंगे। और अगर एक एक विधानसभा क्षेत्र में वो पाँच पाँच सात सात परसेंट वोट भी काटते हैं, जीतने की बात तो बहुत दूर रख दीजिए, तो भी कांग्रेस को हराने और सत्ता से दूर करने में वो कामयाब हो जाएंगे, जो कैलकुलेशन है उसके हिसाब से।
और अगर वो कुछ अपने विधायक बना के ले जाते हैं तो हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी उनको कुछ मंत्रिमंडल की सीट दे दे और सरकार में शामिल करवा ले। तो मामला राजस्थान का कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत टेढ़ा दिखाई दे रहा है अभी तक की परिस्थितियों में। एंटी इनकम्बेंसी तो गहलोत साहब के लिए है ही, उनके कामकाज को लेकर दूसरी चीज़ों को लेकर शिकायतें हैं, हालांकि उसको मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे उन्होंने मुफ्त बिजली का एक नया ऐलान कर दिया है। तो जो स्थिति दिख रही है उसके हिसाब से, अभी तक के हिसाब से गहलोत साहब के लिए बहुत बड़ा चुनौती भरा समय सामने है, कांग्रेस पार्टी के लिए भी चुनौती भरा समय सामने है। पायलट के लिए हर समीकरण एक बेहतर समीकरण है। अगर कांग्रेस पार्टी में पायलट को कुछ ले देकर रोक लिया जाता है तब भी वो फायदे में रहेंगे, भारतीय जनता पार्टी से डील बनती है तब भी फायदे में रहेंगे, और अपनी पार्टी बना लेते हैं तो भी फायदे में रहेंगे, लेकिन नुकसान की भी एक गुंजाइश है। ये भी हो सकता है कि एंटी भी बहुत समय अभी एंटी बीजेपी लहर चले और पायलट साहब साथ में उड़ जाएं कि भाई इसने तो कांग्रेस पार्टी से गद्दारी की थी, क्योंकि समय बहुत तेज़ी से बदल रहा है, वक्त बहुत तेज़ी से बदल रहा है, हर रोज़ राजनीतिक घटनाक्रम बदल रहा है। आप देख रहे होंगे पहलवान लड़कियों वाला मामला आ गया, किस तरह से खुद भारतीय जनता पार्टी के अंदर विरोध हो रहा है। तो आगे जाके हर रोज़ जो बदलाव आ रहे हैं, राहुल गांधी के जैसे वो वहाँ गए अमेरिका, वो वहाँ जाने के बाद जिस तरह से वो सारी चीज़ों को डील कर रहे हैं, जो उनकी एक इमेज बन रही है, जहाँ कभी मोदी जी को भाषण देने का मौका नहीं मिला वहाँ वो भाषण दे रहे हैं, उन सारी चीज़ों के बीच में कुछ भी हो सकता है, लेकिन उसकी संभावना फिर भी कम है। तो राजस्थान में जो नैया है कांग्रेस पार्टी की, वो डूबने वाली है अगर कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व ने सचिन पायलट को उनकी पसंद का या कोई ऐसा झुंझुना देना ना दे, देकर ना मना लिया जिससे वो चुप हो सकते हैं, तो मामला गड़बड़ हो सकता है। तो सचिन पायलट इस समय गले की हड्डी बन गए हैं और उनको ना निगला जा सकता है ना उनको उगला जा सकता है, और इसीलिए आने वाला समय कांग्रेस पार्टी के लिए राजस्थान के लिहाज से सबसे ज़्यादा नाजुक समय होने वाला है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार, जय हिंद।